नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का तैयारी जीत के चैनल पर। UPSSSC PET की तैयारी में चौथा MODEL TEST है। आज के इस वीडियो में CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस मैंने ज़्यादा शामिल किए हैं। दूसरा पार्ट रहेगा विश्व का भूगोल, जो कि सिलेबस में जो जो टॉपिक दिया हुआ है उसके रिगार्डिंग प्रश्न है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि जुलाई का CURRENT AFFAIRS आज के वीडियो में मैंने शामिल किया है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपके सही हों, स्पेशली CURRENT AFFAIRS के। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था करने वाला देश का प्रथम राज्य नौकरियों में कौन सा हो गया है हाल ही में? ऑप्शन है केरल, तेलंगाना, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? सही जवाब है पहले का ऑप्शन सी कर्नाटक। कर्नाटक को ध्यान रखिएगा, ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए नौकरियों में एक प्रतिशत का आरक्षण किया है और यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है। हाल ही में कर्नाटक के तेईसवें, क्रम संख्या याद रखें, तेईसवें मुख्यमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। कर्नाटक के तेईसवें मुख्यमंत्री कौन बने हैं? बी एस येदियुरप्पा ने त्यागपत्र दिया और तेईसवें मुख्यमंत्री बने हैं बसवराज एस बोम्मई। दूसरे का ऑप्शन बी है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस एग्जाम्स में UPSSSC में चार बार प्रोजेक्ट टाइगर के ऊपर प्रश्न बन चुका है और बाघ दिवस भी पूछा जाता है। तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया गया, उसकी थीम रखी गई थी इस साल 2021 की, their survival is in our hand. ठीक है, their survival is in our hand. कौन सी तिथि को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस? 21 जुलाई, 29 जुलाई, 24 जुलाई, 28 जुलाई। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 29 जुलाई। कमेंट करके बताएं कि प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च हुआ था। प्रोजेक्ट टाइगर हाल ही में टोक्यो ओलंपिक 2020 में सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता कौन बनी है? अब तक जितने भी ओलंपिक्स हुए हैं, ये जो महिला अभी जीती हैं स्वर्ण पदक, इन्होंने इतिहास रच दिया है सबसे कम उम्र की, ओलंपिक के इतिहास में सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता बनी है ये। तो ये जापान की हैं मोमिजी निशिया, 13 साल 330 दिन में इन्होंने ओलंपिक चैंपियन बन गई है, जापान की हैं। चौथे का ऑप्शन ए है, ध्यान रखना है, जापान की मोमिजी निशिया।
हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, जिसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है, उसका 125वां मेंबर बना है? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, हंगरी, नेपाल, स्वीडन, फ्रांस। ये क्वेश्चन फाइव स्टार कैटेगरी का है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। 125वां सदस्य अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का बना है स्वीडन, हेडक्वार्टर है गुड़गांव, ध्यान रखिएगा स्वीडन। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। हाल ही में टोक्यो ओलंपिक 2020 भारोत्तोलन कैटेगरी को याद रखिए, वेट लिफ्टिंग भारोत्तोलन, मीराबाई चानू ने देश को पहला मेडल दिलाया है, सिल्वर मेडल। ये किस कैटेगरी की खिलाड़ी हैं? वेट लिफ्टिंग में किस कैटेगरी की? वेट में इक्यावन के जी, पचास के जी, उनचास के जी, अड़तालीस के जी। मीराबाई चानू से रिलेटेड हर बात आपको पता होना चाहिए। इस साल के ओलंपिक में देश को पहला पदक इन्होंने दिलाया है। प्रश्न यह भी पूछा जा सकता है आपसे, किस राज्य से बिलोंग करती हैं? मणिपुर से। किस खेल से? भारोत्तोलन, हिंदी में वेट लिफ्टर, ठीक है। किस कैटेगरी में? यह प्रश्न मैंने बनाया है और बन भी सकता है। इक्यावन के जी, पचास के जी, उनचास के जी, अड़तालीस के जी। सही जवाब क्या होगा? मीराबाई चानू, सिल्वर मेडल इन्होंने हासिल किया है टोक्यो ओलंपिक में। सही जवाब है उनचास के जी, उनचास के जी। किस राज्य से हैं? मणिपुर से। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन द्वारा पुरुष कैटेगरी में फुटबॉलर ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे दिया है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन पुरुष कैटेगरी में फुटबॉलर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया है संदेश झिंगन को। संदेश झिंगन, इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा ये। आज तक भारत में न्यायालय की प्रक्रिया बंद कमरों में होती थी, लेकिन इतिहास में पहली बार पारदर्शिता लाने के लिए न्यायिक प्रक्रिया में किस हाई कोर्ट ने अपनी कार्यवाही को पब्लिक के सामने सार्वजनिक कर दिया? जी हाँ, हाल ही में हाई कोर्ट की कार्यवाही सार्वजनिक रूप से देखने की अनुमति देने वाला देश का पहला हाई कोर्ट कौन हो गया है? इस हाई कोर्ट ने पहल की है। आने वाले टाइम में और भी कई हाई कोर्ट जो है पारदर्शिता लाने के लिए सार्वजनिक रूप से जो है लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। तो पहला हाई कोर्ट का नाम याद रखना है आपको, Gujarat high court. Gujarat high court ने अपनी सभी प्रकार की न्यायिक प्रक्रिया को सार्वजनिक कर दिया है। जी हाँ, आम पब्लिक जो है अब न्यायिक प्रक्रिया को देख सकती है लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू।
और इन्होंने यूट्यूब पर जो है लाइव किया था गुजरात हाई कोर्ट। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने वर्ष 2032 का आयोजन होस्ट किसे बनाया है, किस राष्ट्र को मेजबानी दी है, अभी डिसाइड हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2032 के ओलंपिक का होस्ट कौन होगा? Japan, France, America, Australia. सही जवाब है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने 2032 की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया को दी है, ब्रिस्बेन। ध्यान रखिएगा, ऑस्ट्रेलिया 2032 का ओलंपिक। हाल ही में अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले पहले अरबपति कौन बने हैं? अरबपतियों की अब होड़ सी शुरू हो चुकी है अंतरिक्ष की यात्रा करने में, लेकिन प्रश्न हमेशा पूछा जाएगा, पहला प्रथम व्यक्ति कौन था? अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले पहले अरबपति कौन थे? रिचर्ड ब्रैनसन। और अभी हाल ही में अमेजन के सीईओ जेफ बेजोस ने भी जो है यात्रा की है, लेकिन आपको याद रखना है प्रथम व्यक्ति का वर्जिन ग्रुप के मालिक रिचर्ड ब्रैनसन अरबपति हैं, पहले अरबपति हैं जिन्होंने अंतरिक्ष की यात्रा की। अगला प्रश्न देखिए, सुर्खियों में रहे निसार क्या है? समाचार पत्रों में निसार काफी जो है ज्यादा सुर्खियों में रहा, ये क्या है? भारतीय नौसेना का कोविड 19 सहायता कार्यक्रम, अंटार्कटिका में भारत का शोध अभियान, इसरो नासा का संयुक्त मिशन उपग्रह मिशन, इसरो का आगामी उपग्रह जो 2022 में पृथ्वी की कक्षा में भेजा जाएगा। निसार, तो निसार एक उपग्रह है और इसरो और नासा का संयुक्त मिशन है, संयुक्त उपग्रह मिशन है जो कि 2023 में लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, निसार उपग्रह है और क्या करेगा ये? ये हिंद महासागर और ध्रुवीय क्रायोस्फीयर का शोध करेगा, ध्रुवीय क्रायोस्फीयर और हिंद महासागर का। निसार एक उपग्रह है, इसरो और नासा का संयुक्त उपग्रह मिशन। सी इसका सही जवाब होगा। इसरो और नासा ने समझौता किया है निसार उपग्रह पर, इस मिशन पर। तो निसार मिशन क्या है, प्रश्न बन सकता है। हाल ही में जीएसटी दिवस कब मनाया गया? बारहवें का सही जवाब है ऑप्शन बी, एक जुलाई को। एक जुलाई को। हाल ही में भारत की किस संस्था ने भारत में नॉट फॉर प्रॉफिट अस्पताल मॉडल पर एक अध्ययन जारी किया है? नॉट फॉर प्रॉफिट अस्पताल जो है देश में बनने वाले हैं, इसके ऊपर एक रिपोर्ट जारी की है किस संस्थान ने?
ध्यान रखना है आपको। नीति आयोग, नीति आयोग ने नॉट फॉर प्रॉफिट अस्पतालों पर एक मॉडल अध्ययन जारी किया है। नीति आयोग से रिलेटेड जितनी रिपोर्ट्स हैं, जितने भी सूचकांक देश के राज्यों के संदर्भ में जारी होते हैं, उसको अच्छे से पढ़कर जाइएगा, वहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा किस एशियाई देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है? मलेरिया से पूर्णतः मुक्त घोषित राष्ट्र एशिया का कौन सा बना है? फाइव कैटेगरी का इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। तो सही जवाब है चाइना। जी हाँ, अभी तक एशिया में केवल दो ही राष्ट्र ऐसे हैं जो मलेरिया मुक्त हैं। पहला 2016 में श्रीलंका, एग्जाम में पूछा गया था उस समय, और अब चाइना। अभी लेटेस्ट चाइना को मुक्त किया गया है मलेरिया से और श्रीलंका को 2016 में। तो चौदहवें का सही जवाब है ऑप्शन बी चाइना, मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है डब्ल्यू एच ओ द्वारा हाल ही में। आरबीआई द्वारा 25 जून 2021 को देश का विदेशी मुद्रा भंडार घोषित किया है 608.99 अरब डॉलर। ये विश्व में सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा भंडार रखने के क्रम में कौन सा स्थान है भारत का? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो भारत का विदेशी मुद्रा भंडार आंकड़ा याद रखना है 608.9 अरब डॉलर। विश्व का चौथा बड़ा देश, पहले नंबर पे चाइना है विदेशी मुद्रा भंडार रखने के संदर्भ में। ठीक है, विदेशी मुद्रा भंडार जितना ज़्यादा होगा हम जो है दूसरों से उतना ही ज़्यादा अच्छे से बार्गेनिंग कर सकते हैं, चीज़ों को अपनी आवश्यकता अनुसार अनुसार खरीद सकते हैं, बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं हम कर सकते हैं। ठीक है, विदेशी मुद्रा भंडार किसी भी देश के पास जितना ज़्यादा हो उतना बेहतर। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा सही सुमेल नहीं है? यहाँ से ज्योग्राफी स्टार्ट हो रही है। Pampas, Paraguay, prairies, Canada, steppes, Poland, downs, दक्षिण अफ्रीका। तो सुमेल कौन सा नहीं है ये बताना है आपको। सोलहवें का सही जवाब है ऑप्शन बी, कनाडा में टैगा और उत्तरी कनाडा में टुंड्रा, इस तरह की वनस्पतियां पाई जाती हैं। ठीक है, पम्पास अर्जेंटीना, पैराग्वे, प्रेरीज उत्तरी अमेरिका, ना कि कनाडा। उत्तरी अमेरिका से भी ऊपर की तरफ कनाडा पड़ जाता है और जिस प्रकार की यहाँ जलवायु वहाँ पे टैगा और टुंड्रा प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। बाकी स्टेपीज पोलैंड सही है, डाउन्स दक्षिण अफ्रीका सही है। कई बार स्टेपीज में यूरेशिया भी दे देता है तो गलती नहीं करिएगा, वो भी सही है। मध्य एशिया भी दे देगा, वो भी सही है। ठीक है, रूस दे देगा, रूस का मध्य एशिया मध्य पार्ट, वो भी सही है स्टेपीज में।
सर्वाधिक ऊंचाई वाले बादल क्या कहलाते हैं? प्रीवियस ईयर का प्रश्न है, सर्वाधिक ऊंचाई वाले बादल क्या कहलाते हैं? सही जवाब हो जाएगा पक्षाभ स्तरी। पक्षाभ स्तरी, पक्षाभ स्तरी। पूछा गया प्रश्न है, स्थानीय पवने और क्षेत्र विशेष, लेवेंटर दक्षिणी स्पेन, सेंटा आना यूएसए, जोंडा अर्जेंटीना, ट्रामेंटेन मध्य यूरोप। कौन सही सुमेल नहीं है? अट्ठारहवें में लेवेंटियर ये भी सही है, सेंटा आना यूएसए ये भी सही है, जोंडा अर्जेंटीना, ट्रेमोंटेन मध्य यूरोप ये भी सही है। ये यूपी ट्रिपल एस सी का पूछा गया प्रश्न है स्थानीय पवनों के संदर्भ में। Chinook USA, Sirocco Sicily, blizzard Chile, nor'westers Bharat. तो यहाँ पे सी जो है सही नहीं है। Chinook USA, Sirocco Sicily, nor'wester Bharat. कई बार नॉर्वेस्टर की जगह एग्जाम में काल बैसाखी भी दे देता है, तो ध्यान रखना है आपको, नॉर्वेस्टर्स को ही काल बैसाखी कहा जाता है, जो कि पश्चिम बंगाल में पवनें बहती हैं, जो कि आमों की बौछारों के लिए जिम्मेदार होती हैं, बारिश लाने के लिए जिम्मेदार होती हैं कुछ हद तक। निम्न में से कौन सही सुमेल नहीं है? डुलुथ, शहर एक तरफ शहर है और दूसरी तरफ झील जिनके किनारे वो बसे हुए हैं। डुलुथ सुपीरियर झील, शिकागो मिशिगन झील, डेट्रायट हुरन झील, टोरंटो ऑन्टारियो झील। सही क्या होगा? सुमेल कौन सा नहीं है? पहला सही है सुपीरियर झील, शिकागो मिशिगन झील, डेट्रायट ये गलत है। डेट्रायट जो है वो ईरी झील के किनारे बसा हुआ है और मोटर व्हीकल के लिए फेमस है डेट्रायट। सारा कचरा ईरी झील में जाता है, इसीलिए ईरी पर एक और प्रश्न पूछा जाता है कि अमेरिका की सबसे दूषित झील कौन सी है, तो ईरी झील है, ठीक है, हुरन झील नहीं, ईरी झील। बाकी ये ऑन्टारियो झील भी सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आज के टेस्ट में आपके कितने प्रश्न सही हुए। संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए के दक्षिणी कैलिफोर्निया में मृत घाटी, मृत घाटी पे पिछले कुछ सालों से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। मृत घाटी जो है उसमें उसको मृत घाटी क्यों कहा जाता है? इसके सबसे ज़्यादा तापमान होने के कारण, ठीक है, बहुत ज़्यादा तापमान होता है यहाँ पर, उष्ण घाटी है एक तरह की। और यहाँ पर जो प्रश्न पूछा गया है इसमें सही जवाब क्या होगा? मृत घाटी किसका उदाहरण है? तो मृत घाटी रिफ्ट वैली का उदाहरण है, ठीक है, कैलिफोर्निया की मृत घाटी।
टिटिकाका झील बोलिविया पेरू। टिटिकाका झील पे एक और प्रश्न पूछा जाता है, सर्वाधिक ऊंचाई पर नौगम्य झील विश्व की कौन सी है? तो टिटिकाका झील, जो कि बोलिविया और पेरू की सीमा पर स्थित है, इसीलिए यहाँ पे बोलिविया पेरू मैंने दोनों लिखा है, लेकिन एग्जाम में कभी बोलिविया दे देता है तो कभी पेरू दे देता है, दोनों ही सही हैं, ठीक है। उर्मिला झील ईरान, रेंडियर झील रूस, अथाबास्का झील कनाडा। तो बाईसवें का सी है जो सही सुमेल नहीं है। विश्व की सबसे प्रसिद्ध किम्बरले खान, किम्बरले खान कहाँ उपस्थित है? तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि किम्बरले खान फेमस क्यों है। तो बहुत ज़्यादा हीरे यहाँ से निकाले जाते हैं, ठीक है, उत्पादन किया जाता है हीरो का। तो ये किम्बरले खान हीरो के लिए फेमस है। तो ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपके दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में। ये प्रश्न दो बार पूछा गया है, एक बार ऑप्शन में उत्तरी अफ्रीका भी दिया हुआ था, तो कंफ्यूजन ना करें, दक्षिण अफ्रीका। किम्बरले। अपवाह की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी, इस तरह के प्रश्न जो है आपको UPSSSC में देखने को जरूर मिलेगा, क्योंकि बारहवीं स्टैंडर्ड तक के ही प्रश्न पूछे जाएंगे, फैक्ट बेसिस क्वेश्चंस की भरमार रहेगी। अपवाह की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी, अगर लंबाई की दृष्टि से पूछता तो नील नदी हो जाता, लेकिन अपवाह पूछ रहा है, यानी कि मतलब कि नदी जिसमें पानी की मात्रा दुनिया की सबसे बड़ी नदी हो जाती है पानी की मात्रा को लेकर के, तो बहुत ज़्यादा पानी है आपके अमेजन में। और एशिया की सबसे बड़ी नदी अगर अपवाह की दृष्टि से कहा जाएगा तो यांगटीसिकियांग चाइना की, ठीक है, इसको पीला नदी भी कहा जाता है। प्रश्न यूपीसीएस में पूछा गया है कि, अ, एशिया की पीला नदी किसे कहा जाता है, पीला नदी कौन सी है, तो यांगटीसिकियांग। बाढ़ बहुत ज़्यादा लाती है चाइना में। कांगो के ऊपर दो प्रश्न पूछा जाता है, एक तो पिग्मी जनजाति कहाँ निवास करती है, तो कांगो नदी के किनारे, और कांगो जो है वो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, ठीक है। चलिए अमेजन नदी को याद रखिएगा, अपवाह की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी। कांगो नदी का दूसरा नाम है जायरे नदी। अगला प्रश्न देखें, पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा देश चाय का सबसे बड़ा निर्यातक है? प्रश्न क्या पूछ रहा है इस पे ध्यान दीजिएगा, उत्पादक पूछ रहा है कि निर्यातक पूछ रहा है। सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? चाइना। लेकिन निर्यातक में कीनिया, इसके बाद श्रीलंका। भारत और चीन निर्यात नहीं कर पाते बड़ी मात्रा में क्योंकि खपत हो जाती है यहाँ पे। उत्पादन में चाइना के बाद भारत ही है। निम्न में से कौन सही सुमेल नहीं है? बोलीविया टीन के लिए फेमस है, ब्राजील लोह अयस्क के लिए, मैक्सिको चांदी, पेरू नाइट्रेट। छब्बीसवें का डी हो जाएगा, पेरू चांदी के लिए फेमस है, नाइट्रेट के लिए नहीं। बाकी ऊपर के तीन भी सही हैं, ठीक है, तो ध्यान से देख लीजिए, इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। निम्न में से कौन सा देश यूरेनियम का सबसे बृहत्तम भंडार रखता है? उत्पादित नहीं करता, बात हो रही है भंडार रखने की, ठीक है, उत्पादन कौन करता है इसका उत्तर अलग हो जाएगा। यूरेनियम का सबसे बड़ा भंडार रखता है कौन सा राष्ट्र? तो सही जवाब है उनतीसवें का ऑप्शन ए, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। कनाडा, कजाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया उत्पादन में भी जो हैं बहुत बड़े राष्ट्र हैं, लेकिन भंडार के मामले में ऑस्ट्रेलिया जो है नंबर वन पर है। निम्न में से संसार का सर्वाधिक व्यस्त महासागरीय मार्ग, ठीक है, नहर तो है स्वेज नहर, दुनिया की सबसे व्यस्त, लेकिन यहाँ पे महासागरीय मार्ग पूछा गया है प्रश्न, तो ध्यान रखिएगा। कई बार महासागरों के बीच में स्वेज नहर भी दे देता है और लोग टिक कर लेते हैं तो वो गलत हो जाएगा। प्रश्न क्या पूछ रहा है उसको फोकस करिएगा। सर्वाधिक व्यस्त महासागरीय मार्ग पूछा गया है, क्योंकि इस तरह के प्रश्नों में मैंने एक जगह ऑप्शन में स्वेज नहर भी देखा तो वो गलत हो जाएगा। मार्ग पूछा है महासागर वाला, तो सही जवाब हो जाएगा अट्ठाईसवें का ऑप्शन बी, उत्तरी अटलांटिक महासागर। उत्तरी अटलांटिक महासागर। फैक्ट बेसिस प्रश्न पूछे जाएंगे। घास का सागर, बिना तट वाला सागर, ये यूपी ट्रिपल एस सी का प्रश्न है। देखिए एक बार पूछा गया घास का सागर किसे कहा जाता है, या फिर बिना तट वाला सागर की संज्ञा किस सागर को दी जाती है। ऑप्शन आपके सामने है, ब्रुनेई सागर, काला सागर, सरगासो सागर, कैस्पियन सागर। तो घास का सागर या फिर तटविहीन सागर कहा जाता है सरगासो सागर को, सरगासो सागर। अगला प्रश्न देखिए, सर्वाधिक व्यस्त बंदरगाह की उपाधि इनमें से किसे दी जाती है? लंदन को, न्यूयॉर्क को, सिंगापुर को, टोक्यो को। विश्व का सर्वाधिक व्यस्त बंदरगाह न्यूयॉर्क। तो आज के इस टेस्ट में कितने प्रश्न आपके सही हुए कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा? इसके अलावा अगला वीडियो भी CRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस के साथ होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।